Hello students, hope you all are fine at your home. So as you know बेटा कि आज की डेट पे, ठीक है, जो पूरा का पूरा वर्ल्ड है, पूरी दुनिया जो है, एक मतलब कोरोना जो है पेंडेमिक, तो उससे क्या है, लड़ाई एक जो है वो लड़ रही है। तो मतलब हर एक पे एक मुसीबत आ गई है, ठीक है ना। तो इस मुसीबत का जैसे कहते हैं कि हमें मिलजुल के मतलब इसका मुकाबला करना है, ठीक। तो इस टाइप से ही मतलब जो बहुत बड़ी मुसीबत का आ जाना, ठीक है। तो मुसीबत कहते हैं भी जैसे कोई भी किसी भी टाइप की हो सकती है, जैसे नेचुरल मतलब कि मतलब जो नेचर के उसमें आए, ठीक है, मतलब हमने इसमें कुछ भी नहीं किया, मतलब अपने आप ही आ गई। और दूसरी होती है कि मैन मेड, जो कि इंसान के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है। तो इस टाइप से मतलब जो मुसीबतें आ जाती हैं, ठीक, जिनसे हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, ठीक है, हमारी जो ह्यूमन लाइफ है उसका भी, और मतलब हर तरह से, ठीक है। तो उससे रिलेटेड आज का हमारा टॉपिक है। तो चलिए बेटा हम उसको स्टार्ट करते हैं। तो क्या है कि हमारा ट्वेंटी चैप्टर है, chapter number twenty, that is natural disaster. तो आज हम ऐसे ही मतलब नेचुरल मतलब जो कि मतलब हमने इसमें कुछ नहीं किया इंसानों ने, ठीक है, जो नेचर से ही अपने आप ही आ जाता है। डिजास्टर मीन्स कि आपदा, मुसीबत, ठीक है, कोई मुसीबत आ गई मतलब अपने आप ही, तो उससे रिलेटेड जैसे कि अब कोरोना पेंडेमिक आया तो उससे रिलेटेड ये जो चैप्टर है इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं। तो let's start. तो कहते हैं कि आ डिज़ास्टर, डिज़ास्टर मतलब कि आपदा, ठीक है, मुसीबत। तो कह रहे इज़ ए सडन, अचानक आती है, ठीक है। अब कोरोना पेंडेमिक था जैसे, तो किसी को पता था, एक ही दम अचानक ही आ गया। तो कह रहे कि ग्रेट मिसफॉर्च्यून, तो ये क्या है कि बहुत बड़ा मतलब मिसफॉर्च्यून, फॉर्च्यून क्या होता है भाग्य, और मिसफॉर्च्यून मीन्स दुर्भाग्य की बात होती है अगर ये आ जाता है। तो इससे क्या होता है, कॉजिंग ह्यूज डैमेज, ठीक है। एक जो डिज़ास्टर है, नेचुरल जो मुसीबत होती है वो अचानक और दुर्भाग्य से आ जाता है, और इससे बहुत ही ज़्यादा जो है डैमेज मतलब नुकसान होता है, और लॉस मतलब हम मतलब बहुत ज़्यादा हमें इससे मतलब चाहे लाइफ कह लो या मतलब हमारी जो प्रॉपर्टी है उससे रिलेटेड हमें लॉस, ठीक है, मतलब घाटा होता है, नुकसान होता है। एंड डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन क्या होता है, विनाश हो जाना, हर चीज़ का विनाश हो जाता है टू लाइफ एंड प्रॉपर्टी, चाहे वो हमारी लाइफ है और या फिर हमारी जो प्रॉपर्टी है हमने, ठीक है, बनाई हुई। और कह रहे कि the damage caused is इमेजरेबल, ठीक है। इमेजरेबल क्या होता है कि इतना बड़ा होता है कि हम उसका मतलब जो भरपाई कही जाए वो हम कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो एंड वेरीज विद लोकेशन, ठीक है, कि डैमेज जो होता है, नुकसान जो होता है, ये बहुत बड़ा होता है और ये मतलब वेरी करता है लोकेशन। लोकेशन क्या होता है, हमारे एरिया के हिसाब से, ठीक है, मतलब जि, जिस एरिया में पहले आया, ठीक है, तो वहाँ पे उसका नुकसान ज़्यादा होगा, ठीक। क्लाइमेट, मौसम के हिसाब से, और अर्थ सरफेस, और हमारी धरती मतलब किस टाइप की है उस अकॉर्डिंग, ठीक। तो ये जो नेचुरल डिसास्टर हैं ये मतलब वहाँ पे अटैक करते हैं। तो कहते हैं कि disaster generally affects the regions where it strikes. Where it strikes मतलब कि जहाँ वे आते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे वो क्या करते हैं, जनरली अफेक्ट द रीजन, ठीक है, कि वो उस एरिया को ज़्यादा अफेक्ट, अफेक्ट हो गया कि मतलब कि, अ, उसको ज़्यादा प्रभावित करते हैं, ठीक है, मतलब नुकसान वहाँ पे ज़्यादा होता है। It has the following effects, तो इसके जो मतलब गलत प्रभाव पड़ते हैं, ठीक है, तो उसके बारे में अब हम नीचे देखेंगे। तो कह रहे completely disruption the normal day to day life. तो कह रहे कि ये कम्प्लीटली मतलब पूरी तरह से, डिसरप्ट मीन्स होता है ब्रेक, मतलब तोड़ देना। हमारी जो नॉर्मल हम लाइफ जीते हैं डे टू डे, ठीक है, हमारी जो डेली के काम होते हैं, तो उसको ये बहुत बुरी तरह से तोड़ देता है, ठीक है, हमारे डेली के काम मतलब मुश्किल में आ जाते हैं। तो आप जैसे इस मुसीबत से जूझ ही रहे हो कोरोना से, तो आपको पता है ना कि पहले डेली क्या करते थे, आप स्कूल जाते थे, खेलते थे बच्चों अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है ना। तो अब क्या हो गया है, अब घर में हमें बंद के रहना पड़ रहा है, हम नहीं कहीं बाहर नहीं जा सकते, हमारे खाने पीने पे भी रोक है, ठीक है, कि बाहर की चीज़ें हैं उनको ज़्यादा हमने आ, मतलब अवॉइड ही करना है, ठीक है। तो कह रहे कि it affects the emergency system, ये हमारे जो आ, मतलब इमरजेंसी सिस्टम है, ठीक है ना, मतलब आपातकालीन स्थिति, मतलब जो आ, अचानक ही मुसीबत आ जाती है तो उसको ये प्रभावित करता है। तो कहते हैं कि daily needs such as food, shelter, commuting, food मतलब खाने को, ठीक है, ये हमारा अफेक्ट करता है, शेल्टर रहने की जगह को, और कम्यूटिंग मीन्स कि बिजनेस हो गया, ठीक है, हमारा जो कामकाज है उसको भी ये अफेक्ट करता है। एंड हेल्थ सर्विसेज, और जो कि हमारे हेल्थ इशू हैं उससे भी रिलेटेड होता है, are affected depending on the severity of the डिज़ास्टर। सीवियरिटी हो जाता है कि मतलब उसकी जो कठोरता है, तीव्रता, मतलब जित जितना मतलब मुसीबत ज़्यादा आती है, ठीक है, तो उतना ही ज़्यादा ये हमारे खाने की चीज़ों पे, हमारे रहने की जगह पे, हमारे बिजनेस पे और हमारे जो हेल्थ प्रॉब्लम है उन पे ये अपना प्रभाव डालते हैं। तो कह रहे कि फॉर एग्जांपल एन अर्थक्वेक और साइक्लोन, ठीक है। अर्थक्वेक तो आपको पता है ना, ठीक है, कि जो मतलब जिसमें क्या होता है कि हमारी धरती मूव करती है, हिलती है, ठीक है, भूकंप। और साइक्लोन क्या होता है, चक्रवात, मतलब इसमें क्या होता है कि हवा जो है गोल गोल घूमती है और पूरी तेज़ रफ्तार में, ठीक है, विंड स्टॉर्म मतलब, तो वो क्या करती है, जहाँ पे वो गोल चक्रे घूमती है, ठीक है, तो वो वहाँ वाले एरिया को पूरा ही तहस नहस नष्ट कर देती है। तो कह रहे कि किल्स थाउजेंड्स ऑफ पीपल, इसकी वजह से बहुत हज़ारों लोग जो हैं वो मारे जाते हैं। डैमेज क्रॉप, हमारी जो फसलें हैं वो भी नष्ट हो जाती हैं। एंड प्रॉपर्टी, और जो हमने प्रॉपर्टी मतलब जैसे कि बिल्डिंग वगैरह बनाई हुई है तो वो भी ख़त्म हो जाती हैं। तो कह रहे कि अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि टाइप्स ऑफ डिज़ास्टर, कि डिज़ास्टर कितने टाइप के होते हैं। तो कह रहे कि generally disasters are classified into natural and man made. तो कह रहे कि जनरली अगर हम आमतौर पे देखें तो जो डिज़ास्टर होते हैं वो टू टाइप के होते हैं। एक तो हो गए नेचुरल, ठीक है, जिसमें मतलब इंसान ने कुछ नहीं किया, प्रकृति से अपने आप ही आ गए। और दूसरे होते हैं मैन मेड, कि जो इंसान मुसीबत खुद सहेड़ लेता है, ठीक है। जैसे कोरोना पेंडेमिक का भी अब कह रहे हैं कि मतलब ये जो प्रॉब्लम है, मतलब ये मैन मेड है, ठीक है ना, कि उन्होंने चाइना वालों ने क्या किया, मतलब लैब में कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, तो एक्सपेरिमेंट जो है कि उसका मतलब आ, गलत इफ़ेक्ट पड़ गया और ये पेंडेमिक आ गया। अब रियलिटी तो जो है ये तो हमें नहीं पता, मगर कहा जाता है कि ये मैन मेड है। कह रहे कि natural disasters are weather related, जो नेचुरल डिज़ास्टर होते हैं वो वेदर से मतलब हमारे मौसम से रिलेटेड होते हैं। तो ये भी आपको पता ही है कि कह रहे कि जो कोरोना पेंडेमिक है तो उसका क्या है, जो ठंड वाली जगह एरिया को ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है, और जहाँ पे मानसून होती है, ठीक है ना, मतलब बारिश वाला मौसम जहाँ पे है, ह्यूमिडिटी हो, तो वहाँ उनको भी ज़्यादा अफेक्ट करता है। तो ये मतलब इसका जो लिंक है वो हमारे वेदर यानी कि मौसम से बहुत ज़्यादा होता है। तो हम देखते हैं डिज़ास्टर्स के टाइप्स कौन कौन से हैं। एक तो हो गए नेचुरल और दूसरा है मैन मेड। नेचुरल में आ जाता है जैसे फ्लड, ठीक है, बाढ़ आ जाना, हर जगह पानी ही पानी हो गया। अर्थक्वेक, भूकंप आना, मतलब धरती का हिलना, शेक करना। सुनामी, सुनामी क्या होता है, ये भी एक अर्थक्वेक ही है, मतलब ये धरती पे नहीं आके ये कहाँ आता है, ओशन, समुद्र में आता है। साइक्लोन, साइक्लोन के बारे में तो आपने अभी देखा कि चक्रवात, मतलब जिसमें जो हवा है वो गोल गोल घूमती है। ड्राउट यानी कि सूखा पड़ जाना। लैंडस्लाइड यानी कि जो पहाड़ों में जैसे क्या है कि जो पहाड़ जो दरकते हैं, ठीक है, सरकते हैं और फिर क्या होता है कि मतलब पूरी की पूरा एरिया जो है वो गिर जाता है, ढह जाता है। उसके बाद आ जाता है मैन मेड, जैसे कि फॉरेस्ट फायर, जंगलों में आग लग जाना, ठीक है, क्योंकि क्या है कि कटाव होता जा रहा है, मतलब पेड़ों को काट रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन, ठीक है ना, पेड़ों को इतनी तेज़ी से काटा जा रहा है कि गर्मी बढ़ती जा रही है, तो गर, उस गर्मी की वजह से जंगलों में अपने आप ही आग भी लग जाती है। और पॉल्यूशन, ठीक है, हर जगह पॉल्यूशन हो रहा है, ठीक, और ऑयल स्पिल मतलब तेल का रिसाव, ठीक है, तेल जो है वो रिसना, ठीक है, आ, मतलब वेस्ट होना जो है वो शुरू हो जाता है। और वॉर, वॉर मतलब युद्ध हो गया, और न्यूक्लियर, न्यूक्लियर मतलब जो परमाणु है, बम वगैरह हम बनाते हैं, ठीक। तो ये जो है इस टाइप के कुछ डिज़ास्टर हैं। तो कह रहे कि let us learn and understand some of major natural disaster. तो आज के हम इस चैप्टर में क्या है, जो कुछ नेचुरल डिज़ास्टर हैं जो मतलब मेजर हैं, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा जो है मतलब अफेक्ट करते हैं हमारी धरती को, हमारी जो लाइफ है उसको, तो आज हम उसके बारे में इसमें जो है वो रीड करेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अर्थक्वेक से। तो यस, तो कह रहे कि जो अर्थक्वेक है, ठीक है, तो कह रहे कि earthquake occur due to the violent and sudden shaking of the earth. कह रहे जो अर्थक्वेक होता है वो आता है, अकर मतलब आना, वो इसलिए आता है वायलेंट, वायलेंट होता है कि मतलब ज़बरदस्त, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी मुसीबत लाने वाला, और सडन मतलब जो कि अचानक हो जाता है, शेकिंग मतलब हिलती हैं, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और मतलब अचानक ही हिलने लग जाती है अर्थ हमारी। They occur without any warning, और ये जो अर्थक्वेक है ये विदाउट एनी वार्निंग, हमें इसका पता ही नहीं होता और एक ही दम आ जाता है। तो कह रहे do you remember the structure of the earth, कि क्या आपको अर्थ के स्ट्रक्चर के बारे में पता है? तो कह रहे name the three layers of the earth, तो उसकी थ्री लेयर्स के बारे में बताओ। तो कौन कौन सी लेयर्स हैं, आपने पीछे पढ़ा होगा। यस, फर्स्ट ऑफ ऑल आती है crust, C R U S T, crust, और दूसरी होती है mantle, M E N T L E, mantle, और थर्ड है सी ओ आर ई। हमने अर्थ को तीन पार्ट में डिवाइड किया है, क्रस्ट, मेंटल और कोर, ठीक है। तो जो कहते हैं कि अर्थ क्रस्ट, ठीक है, अर्थ की जो क्रस्ट होती है मतलब कि सबसे सेंटर मतलब बीच वाला पोर्शन, ठीक है, is made of huge pieces of plate, कि वो किससे बना होता है, बहुत बड़ी बड़ी प्लेट्स होती हैं, ठीक है, तो उनसे जुड़ के ये बना होता है। दैट फिट टुगेदर टाइटली, ऐसी प्लेट्स जो आपस में टाइटली जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है। तो कह रहे कि sometimes these huge plates move and collide. तो कह रहे कि कुछ, कई बार क्या होता है कि ये जो ह्यूज प्लेट्स हैं, बड़ी बड़ी प्लेट्स हैं, ये मूव मतलब अपनी जगह से हिल जाती हैं और कोलाइड, कोलाइड मीन्स कि आपस में टकराती हैं। तो उससे क्या होता है, अर्थक्वेक आता है। तो कह रहे ईच अदर एक दूसरे से टकरा जाती हैं। तो कह रहे when this happen, और जब ये होता है, ठीक है, तो कह रहे a lot of emergency is energy is released causing an earthquake. तो कह रहे जब ये प्लेट्स मतलब हिलती हैं और आपस में टकराती हैं तो बहुत ज़्यादा मात्रा में, ठीक है, एनर्जी मतलब ऊर्जा निकलती है, ठीक है। तो जब ये जो ऊर्जा है निकलती है तो an earthquake can be felt over a large area. कह रहे कि जो अर्थक्वेक है मतलब इस एनर्जी से ही बनता है, ठीक है। तो कह रहे कि an earthquake can be felt over a large area, ये मतलब बहुत ही बड़े एरिया के ऊपर इसका प्रभाव पड़ता है। और कह रहे it last for less than one minute, कह रहे कि ये मतलब आ, कम से कम एक मिनट तक का तो होता ही है, बट कॉजेज ह्यूज डिस्ट्रक्शन, एक मिनट में भी ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन मतलब हर चीज़ को नष्ट कर सकता है, इसमें इतनी पावर होती है। The intensity यानी कि स्ट्रेंथ मतलब इसकी जो पावर होती है of an earthquake can be measured by an instrument called Richter scale. तो कह रहे कि जो अर्थक्वेक है इसको हम मेजर कर सकते हैं, माप सकते हैं एक इंस्ट्रूमेंट से जिसका नाम है रिक्टर स्केल। तो कह रहे the most important thing to remember during an earthquake is to drop, cover and hold on. तो कह रहे तीन चीज़ें हैं जिसको हमने याद रखना है अर्थक्वेक के टाइम पे। सो फर्स्ट है ड्रॉप। ड्रॉप मीन्स होता है कि आ, ऐसा एरिया, ठीक है, where you are, drop down, जहाँ पे भी आप हो तो ड्रॉप डाउन मीन्स कि नीचे बैठ जाओ। On to your hands and knees, अपने हाथों और ये जो मतलब नीज होती हैं घुटनों के बल, वहाँ हमें बैठ जाना चाहिए। कवर, कवर मीन्स कि cover your head and neck with arms, कि आपको क्या करना है, अपनी आर्म से अपनी हेड को और जो आपकी नेक है गर्दन, ठीक है, तो यही पार्ट हमारा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, इसको हमें कवर करना है। एंड होल्ड ऑन, और हमें होल्ड क्या करना है, कह रहे कि if you are under the table, अगर आप किसी टेबल वगैरह के नीचे हो तो कह रहे hold on with one hand, उसको हमें एक हाथ से क्या है पकड़ लेना है, होल्ड कर लेना है। And be ready to move with it if it moves, और अगर ये टेबल जो है अर्थक्वेक की वजह से हिलता डुलता है तो हमें उसके साथ हिलते हुए जिधर वो जा रहा है तो उसी साइड हमें भी उसके साथ साथ मूव करना चाहिए।
तो उसके बाद बेटा आ जाता है, कह रहे कि safety tips during an earthquake, कि जब अर्थक्वेक आता है तो हमें कौन-कौन से सेफ्टी मेजर्स हैं वो फॉलो करने चाहिए। तो कह रहे कि take cover immediately under a heavy piece of furniture. अगर आपके आसपास कोई भी हैवी फर्नीचर है, टेबल, ठीक है, या बेड वगैरह जैसे, तो हमें उसके नीचे चले जाना चाहिए। कह रहे for example the desk in school, school में जैसे डेस्क हैं तो उनके नीचे चले जाओ। बेड और टेबल एट होम, घर पे हो तो टेबल या बेड है उसके नीचे। और inside wall if you are inside the school, ठीक है। और अगर और एट होम, अगर आप घर में या स्कूल में कहीं भी हो और अगर ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तो अगर टेबल वगैरह नहीं है तो हमें क्या करना है, जो दीवार का कॉर्नर है उसको हमें ले लेना चाहिए, ठीक है। तो कह रहे do not move until the shaking stops, और हमें मूव नहीं करना चाहिए, हिलना नहीं चाहिए जब तक कि मतलब ये जो शेकिंग है वो रुक नहीं जाती। अब कह रहे कि इफ़ आउटसाइड, अगर आप घर से बाहर हो तो कह रहे मूव अवे फ्रॉम पोल्स, हमें पोल्स जो हैं मतलब जो ये खंबे वगैरह लगे होते हैं, जो ट्री है पेड़ों से, वायर जो तारें हैं उनसे, and remain there till the shaking stops, मतलब ये जो चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब पोल्स खंभों से, पेड़ों से, जो वायर हैं उनसे दूर रहना चाहिए और उनसे तब तक दूर रहना चाहिए और एक ही जगह पर टिके रहना चाहिए जब तक कि ये मतलब जो शेकिंग है, ये जो हिलना डुलना है अर्थ का, ये रुक नहीं जाता। तो कह रहे do not use the elevator, elevator means कि हमें लिफ्ट का यूज़ नहीं करना चाहिए। Always use stairs if needed, अगर हमें ज़रूरत पड़ जाए तो हमें स्टेयर्स यानी कि सीढ़ियाँ वाला रास्ता लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि लिफ्ट जो है वो अपना मतलब काम करना बंद कर देती है, ठीक है। तो कह रहे कि if in a moving vehicle, अगर आप एक चलते हुए व्हीकल में हो, गाड़ी में हो, तो कह रहे ask the elder to stop quickly, तो हमें अपनों से बड़ों को ये बात समझानी चाहिए कि मतलब कि हमें अभी रुक जाना है, ठीक है, एज सेफ्टी परमिट्स, मतलब एक सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक। तो कह रहे स्टे इनसाइड द व्हीकल, और हमें गाड़ी के अंदर ही रहना चाहिए। Do not stop near और अंडर बिल्डिंग, ट्री, ब्रिजेस और वायर्स, और हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हमारी गाड़ी जो है वो किसी बिल्डिंग के, पेड़ के या फिर ब्रिज जो होते हैं, ठीक है ना, पुल, और उनके नीचे ना हो। तो नेक्स्ट बेटा हमारा सेकंड पार्ट आ जाता है, जैसे हमने अर्थक्वेक के बारे में पढ़ा तो नेक्स्ट इज सुनामी। सुनामी क्या होता है बेटा? कह रहे सुनामी प्रोनाउंस एज सुनामी, ठीक है, is a series of huge giant waves. ये बहुत बड़ी, ह्यूज मतलब बड़ी बड़ी, जायंट मतलब एक राक्षसी रूप ले लेती हैं जैसे, तो वो वेव्स मतलब लहरें, तो कह रहे प्रोड्यूस अंडर द सी, जो कि समुद्र के अंदर आती हैं, ठीक। मतलब ऐसा अर्थक्वेक जो मतलब धरती पे ना होके समुद्र में आता है, और इससे क्या होता है कि जो पानी की लहरें होती हैं वो बहुत ऊंची चली जाती हैं। और कह रहे it is often due to a large earthquake, ठीक है, ये एक लार्ज अर्थक्वेक होता है जो कि पानी के अंदर आता है, that takes place under the sea, The waves can be as high as hundred feet, मतलब हंड्रेड फीट तक की ऊंचाई तक ये जो है वेव्स वो जा सकती हैं। और कह रहे कि दे कॉज ह्यूज डिस्ट्रक्शन, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन मतलब नुकसान होता है। नियर द सी शोर, जो समुद्री एरिया है, ठीक है, उनके किनारों पे इसका बहुत ज़्यादा असर होता है। The waves are are powerful enough to collapse houses, buildings and carry ships inland. तो कह रहे कि मतलब ये वेव्स इतनी ज़्यादा पावरफुल होती हैं, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं कि ये कोलैप्स कर देती हैं हाउसेस को, मतलब घर जो है, बिल्डिंग है, वो ढह जाते हैं, ठीक है। और कैरी शिप्स इनलैंड, और ये मतलब जो शिप्स होती हैं उनको समुद्र में इधर उधर कहीं भी ले जाते हैं। और कह रहे कि safety tips during a tsunami, tsunami के टाइम पे हमें क्या क्या सेफ्टी जो मेजर्स हैं वो लेने चाहिए, फॉलो करने चाहिए। तो कह रहे कि स्टे अवे फ्रॉम बीच, हमें बीच जो है, ठीक है, समुद्री किनारा, उनसे दूर रहना चाहिए। Do not go to the beach to watch a tsunami, हमें सुनामी को देखने के लिए समुद्री किनारे पे नहीं जाना चाहिए। Leave the area immediately if you near the sea shore, अगर आप समुद्री किनारों के पास हो तो आपको वो जो एरिया है उसी टाइम उसको छोड़ देना चाहिए। और कहते कि move to the evacuation site, ठीक है, इवैक्यूएशन साइट से मतलब हमें चले जाना चाहिए, मतलब जहाँ से वो निकला है, ठीक है, उसकी स्टार्टिंग हुई है, उस एरिया को हमें छोड़ देना चाहिए। As soon as you hear a warning, जैसे ही आप वार्निंग के बारे में सुनते हो उस जगह को लो छोड़ दो, लीव कर दो। Stay away from coastal area, और हमें जो मतलब समुद्री एरिया है उनके पास नहीं जाना चाहिए। Listen to the radio for evacuation and emergency information, कि हमें क्या है इवैक्यूएशन के बारे में और जो इमरजेंसी इंफॉर्मेशन है उसके बारे में रेडियो वगैरह पे टाइम टू टाइम सुनते रहना चाहिए कि अब इसकी क्या कंडीशन है। तो बेटा कि एक जो है कि 26 दिसंबर 2004 में सुनामी आई थी, ठीक है, हवाई में, तो उसकी वजह से 170,000 जो लोग थे, ठीक है, तो वो जो है वो अफेक्ट हुए थे, ठीक है। तो ये जो है ये बहुत ही बड़ी एक मुसीबत है जिसकी वजह से मतलब बहुत जानी और माली जो हमारा नुकसान है वो होता है। तो आज हम अपने इस चैप्टर को यहीं पे रोकते हैं और इसको आपने अच्छे से घर पे रीड करना है। ओके बेटा, बाय।